ये हैं विकास भाई जोनोंने बात्षा नगर रेलवे स्टीशन से एक वीडियो बना कर हमें भेजा विकास भाई बहुत बहुत शुक्री आपका थैंक्यू सो मच मिले भाई एक अच्छा सा प्यारा सा वीडियो बना कर हमें भेजने के लिए हमारी दुआ है कि आप जहां कही भी रहें खुश रहें आबाद रहें यहां पर देखिएगा फ्रेंस हम आप लोगों को जो अपडेट दे रहे हैं वो बात्षा नगर रेलवे स्टेशन के प्लेटफॉर्म का दे रहे हैं प्लेटफॉर्म नमबर 3 के साइट का अपडेट जहां पर नया ट्रैक डाला जाना है डबलिंग का काम चल ला है मलहौर से डाली गंज के बीच में तो उसी के बीच में बाश्या नगर रेलवे स्टेशन भी आता है और फिर जब मलहौर की दिशा में बढ़ेंगे तो गोमती नगर रेलवे स्टेशन तो यहां पर देख सकते हैं अभी ट्रैक डालने की शुर स्टेशन पर प्लेटफॉर्म से बनाने से संबंदित वो यहां पर पड़ा हुआ है इसके लावा जो कोच इंडिकेटर होते हैं वो भी यहां पर लगा दिये गये हैं LED डिस्प्ले जिसे आप समझ सकते हैं प्लेटफॉर्म नमबर एक की लंबाई बढ़ाई जा रही है अगर रेलवे स्टेशन का और यहां पर अगर गौर करें तो यह डाली गंज की दिशा हो गई यहां पर डबलिंग का काम भी किया जा रहा है देख सकते हैं फ्रेंड्स मजदूर लगे हुए हैं एक छोटा सा अपडेट हम आप लोगों को दे रहे हैं विकास भाई का कहना ह मलहौर से डाली गंज के बीच में जो डबलिंग और रेल इलेक्रिफिकेशन का काम चलना है सबसे जादे जो डबलिंग में समस्या आ रही है वो यही पर आ रही है बाश्या नगर रेलवे स्टेशन के पास में ही जो यहां पर यह रिखी ए ट्रैक है इसको डबल लाइन से जोड़ा जाना है जो इस टॉपर यहां पर लगा हुआ है तो इसको डबल लाइन से आगे डाली गंज की दिशा में जोड़ा जाना है ऐसा विकास भाई का कहना है तो एक छोटा सा अपडेट बाश्या नगर रेलवे स्टेशन से यह सामने जो दिशा आप लोगों की थी व 12 किलोमेटर की उसमें भी काफी साल लग गए और यह काम काफी समय पहले ही पूरा कर लिया जाना था उम्मीद करता हूँ आप लोगों को यह छोटा सा वीडियो जोग पसंद आया होगा वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक जोड़ कीजिएगा चैनल को सब् जय हिंद जय भारत